हेलो दोस्तों, तो दोस्तों हमें जो है कि काफ़ी कमेंट देखने को मिल रहे थे कि भाई जो ये Samsung का डोज कीपैड वाला मोबाइल फ़ोन है, इसमें जो है कि नेटवर्क की काफ़ी जो है कि प्रॉब्लम आ रही है देखने में। तो दोस्तों हम जैसे इस पर कॉल लगाते हैं, कॉल नहीं लगता, नेटवर्क की जो है कि ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों कभी-कभी जो है कि नेटवर्क कम्प्लीटली जो है कि ख़त्म हो जाते हैं। ये दोस्तों किस वजह से हो रहे हैं एंड इसमें जो है कि जो नेटवर्क की प्रॉब्लम है उसको आप जो है कि किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, आइए दोस्तों हम आपको जो है कि लाइव बताने वाले हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लो, कोई भी सवाल है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। एंड आपको जो है कि दोस्तों इस जो Samsung Duos मोबाइल फ़ोन है इसमें जो यानी कि नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है उसको आपको जो है कि कंप्लीट बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
मोबाइल फ़ोन है उसमें दोस्तों यानी कि नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है इस तरह, तो दोस्तों इसको आप जो है किस तरह सॉल्व कर सकते हो, आइए दोस्तों मैं आपको जो है कि कंप्लीट बता देता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों सिंपली आपको जो है कि मोबाइल सेटिंग पर आ जाना है एंड आने के बाद दोस्तों यहाँ है सेटिंग एंड सेटिंग पर चलने के बाद दोस्तों हमें जो है कि नीचे की ओर आ जाना है। यहाँ है दोस्तों यानी कि नेटवर्क एंड नेटवर्क पर आने के बाद दोस्तों जिस सिम में आपका जो है कि नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आपको जो है कि उसी सिम को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मेरी जो दोनों सिम है मैं उन्हीं में जो है कि स्टेप बाय स्टेप कर कर आपको जो है कि दिखाऊंगा। तो दो ऑप्शन आ चुके हैं, ऑटोमेटिक एंड मैनुअल। तो दोस्तों मैं सिंपली यहाँ मैनुअल पर क्लिक कर देता हूँ एंड मैनुअल पर क्लिक करने के बाद हमारा जो सिम कार्ड वन है वो दोस्तों यानी कि नेटवर्क सेलेक्ट कर रहा है, प्लीज़ ट्राई अगेन। तो फिर से मैं यहाँ पर कर देता हूँ दोस्तों। तो हम जो है कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं कि कितने समय में जो है कि यहाँ पर ये नेटवर्क को स्कैन कर लेता है एंड हमें जो है कि यहाँ पर फुल नेटवर्क कितनी देर में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर वेट कर लेता हूँ। यहाँ दोस्तों ये जो नेटवर्क है सिम कार्ड वन ये स्कैनिंग हो रहे हैं एंड फिर से दोस्तों यहाँ पर फेड लिखा हुआ आ रहा है। मैं दोस्तों यहाँ सिम कार्ड टू से इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ सिम कार्ड टू से भी सेलेक्ट देखता हूँ कि जो हमारे नेटवर्क हैं वो दोस्तों स्कैन हो रहे हैं या फिर नहीं। मैं कुछ सेकंड वेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यदि ये प्रॉब्लम आ रही है इसके लिए दोस्तों आपको जो है कि सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन को फिर से स्विच ऑफ कर लेना है एंड ऑफ करने के बाद दोस्तों मैं इसको जो है कि सिंपली ऑन करूँगा एंड ऑन करने के बाद दोस्तों मैं आपको जो है कि दिखाऊंगा। और यहाँ दोस्तों जैसे हमने इसको जो है कि ओपन किया, मैं यहाँ दोस्तों जो अपना यानी कि सिम कार्ड है उसको चेंज कर लेता हूँ एंड चेंज करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ सिंपली तो दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर किसी नंबर को टाइप करता हूँ तो दोस्तों नए नए नो नेटवर्क फाउंड यहाँ पर लिखा हुआ आता है। तो मैं दोस्तों फिर से यहाँ पर जो है कि सेटिंग पर चला जाता हूँ एंड सेटिंग पर चलने के बाद दोस्तों हमें जो है कि नेटवर्क पर आ जाना है एंड नेटवर्क पर आने के बाद यहाँ दोस्तों फिर से जो है कि हम यानी कि जो सिम वन के जो नेटवर्क है उसको मैनुअल पर सिलेक्ट करते हैं। यहाँ स्कैनिंग नेटवर्क पर देखते हैं कि फिर से दो है जो है कि दोस्तों यहाँ पर फेल्ड तो नहीं दिखा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो हमारे नेटवर्क हैं वो दोस्तों आ चुके हैं यहाँ वोडाफोन इन। तो मैं सिंपली वोडाफोन इन पर ही रजिस्टर कर देता हूँ। तो दोस्तों आप इस तरह से इस जो प्रॉब्लम है नेटवर्क की प्रॉब्लम, इसको दोस्तों सॉल्व कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन है उसको यानी कि पावर ऑफ कर लेना है एंड पावर ऑफ के बाद ऑन करना है एंड ऑन के बाद दोस्तों आपको जो है कि यानी कि आपको दोस्तों जो आपके सेटिंग है उसमें नेटवर्क पर चले जाना है एंड वहाँ दोस्तों मैनुअल पर करना है। एंड दोस्तों आपका जो नेटवर्क है वो दोस्तों दो से तीन बार आपका जो है कि फेल्ड दिखाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो है कि यानी कि जो नेटवर्क है वो प्रॉपर आ पाएंगे दोस्तों। इसको इस प्रोसेस में आपका जो है कि दोस्तों पाँच से दस मिनट का जो है कि समय लग सकता है। अब दोस्तों हम यहाँ पर कोई कॉल लगाते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो कॉल है वो कंप्लीट लग जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है कि दोस्तों वीडियो पसंद आएगी।